हेलो फ्रेंड, मैं Vimal Agrawal, welcome to this channel. आज हम इस वीडियो में कुछ फार्मासिस्ट की वैकेंसियों के रिगार्डिंग बात करेंगे। जैसे कि आप सब लोगों को पता है, हम इस चैनल के माध्यम से स्टेट और सेंट्रल गवर्नमेंट में निकली हुई फार्मासिस्ट की वैकेंसियों के रिगार्डिंग बात करते हैं। सो आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन के बटन को प्रेस कर दें, जिससे स्टेट और सेंट्रल गवर्नमेंट में निकली हुई फार्मासिस्ट की वैकेंसियों के रिगार्डिंग अगर हम कोई भी वीडियो अपलोड करें तो उसका नोटिफिकेशन आप तक पहुँच सके। चलिए इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं और देखते हैं यहाँ पर जो वैकेंसी निकली हुई है ये स्टेट लेवल पर निकली हुई है या सेंट्रल लेवल पर निकली हुई है। यहाँ पर फार्मासिस्ट की जो वैकेंसी रहने वाली है, नंबर ऑफ वैकेंसी की बात कर लें तो 61 नंबर ऑफ वैकेंसी रहने वाली है। डिपार्टमेंट की बात कर लें तो District programmes management unit में ये वैकेंसी रहने वाली है। फार्मासिस्ट की पोस्ट रहने वाली है, नंबर ऑफ वैकेंसी 61 रहने वाली है। मंथली सैलरी रहने वाली है उन्नीस हज़ार उन्नीस यहाँ पर सैलरी रहने वाली है। मोड ऑफ रिक्वायरमेंट की अगर बात कर लें तो ऑन द कॉन्ट्रैक्ट बेसिस पर, संविदा बेसिस पर ये वैकेंसी ली जाएंगी, जो कि District सिलेक्शन कमेटी के द्वारा ये सिलेक्शन किए जा रहे हैं। एजुकेशन क्वालिफिकेशन की बात कर लें तो आपके पास डिप्लोमा इन फार्मेसी या बैचलर, बैचलर इन फार्मेसी, दोनों कोर्सेज में से अगर कोई भी कोर्सेज है तो आप इस वैकेंसी के लिए अप्लाई कर सकते हैं। आपको ये भी ध्यान रखना है कि आप as a pharmacist Andhra Pradesh pharmacy council में रजिस्टर्ड होने चाहिए। एज ए फार्मासिस्ट अगर आप रजिस्टर्ड फार्मासिस्ट हैं आंध्र प्रदेश फार्मेसी काउंसिल में तो ही आप इस वैकेंसी के लिए अप्लाई कर सकते हैं। और हम आगे जो भी इंस्ट्रक्शन दिए हुए हैं वो आप रीड कर लीजिएगा प्रॉपर तरीके से, या तो वीडियो को पॉज करके रीड कर लीजिएगा या फिर इस पेज की लिंक इस, इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड हो जाएगी। इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में जाने के बाद लिंक पर क्लिक करने के बाद में आप इसको पेज ओपन कर लेना। पेज ओपन करने के बाद इसको प्रॉपर तरीके से रीड कर सकते हैं। इस, इसमें एज बताई हुई है, कितने एज के कैंडिडेट इस फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं। रिलैक्सेशन भी दिया हुआ है according to category. Application fees भी यहाँ पर दी हुई है जो आप रीड कर सकते हैं। एप्लीकेशन फ़ीस किस तरीके से आपको फॉर्म को सबमिट करना है और एप्लीकेशन फ़ीस को जमा करना है वो हम बता देते हैं। यहाँ पर एप्लीकेशन जो फीस है वो दी हुई है ओबीसी और बीसी के लिए 300 यहाँ पर, और एसटी एससी के लिए यहाँ पर दो सौ रुपये फ़ीस है। और आपको क्या करना होगा, किस तरीके से फ़ीस को यहाँ पर, यहाँ पर आपको पेड करना है। Application fees should be paid through online to account number this and code जो है आईएफएससी वो ये दे रखा है यहाँ पर, और beneficiary name district medical and health officer, ये आपका बेनिफिशियरी रहने वाला है। तो आपको ऑनलाइन यहाँ पर ट्रांजैक्शन कर देना है और उसकी जो रिसीविंग है वो वहाँ से प्राप्त कर लेनी है। अप्लाई किस तरीके से करना है, आपको एप्लीकेशन फॉर्म डाउनलोड करना है। जैसे कि हमने आपको बताया है, इस पेज की लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में होगी। लिंक को क्लिक करके ये पेज ओपन कर लोगे। स्क्रॉल डाउन करते हुए नीचे की तरफ आओगे, नीचे की तरफ जब आओगे आप तो आपको लिखा हुआ मिलेगा, इसकी एक तो लास्ट डेट आपको पता चल जाएगी जो कि इक्कीस बारह दो हज़ार इक्कीस तक है, और डाउनलोड एप्लीकेशन फॉर्म लिखा है, इस पर क्लिक करके इसके एप्लीकेशन फॉर्म को डाउनलोड कर लीजिएगा। उसके बाद में प्रिंट आउट निकालना है और फॉर्म को फिल करना है। फॉर्म को फिल करने के बाद में इसमें ये डॉक्यूमेंट लगाने हैं जो ए पॉइंट से लिखा हुआ है, copy of S S C certificate A point B point C point D point ये यहाँ तक के जितने भी पॉइंट हैं, यहाँ पर जो दिया हुआ है ये के एल एल तक जितने भी पॉइंट हैं, अगर जो रिलीवेंट डॉक्यूमेंट हैं, इनकी ज़ेरॉक्स करनी है सेल्फ अटेस्ट करने हैं, और ये इस फॉर्म के साथ में अटेस्ट करने हैं, और इसके साथ में वो जो आपने फ़ीस सबमिट की है, उसकी भी रिसीविंग आपको फ़ोटोकॉपी निकाल के उसकी, उसका प्रिंट निकाल के वो भी इस फॉर्म के साथ में अटेस्ट करना है। फॉर्म को और जितने भी रिलीवेंट डॉक्यूमेंट हैं जो कि आपने अटेस्ट करके ज़ेरॉक्स करके अटेस्ट करके अटेस्ट किए हैं एप्ली उस पर स्टेपलर किए हैं एप्लीकेशन फॉर्म के साथ में, और जो फीस की रिसिप्ट है वो भी आपने अटेस्ट की है, वो भी स्टेपलर की है। इन सबको आपको फोल्ड करके एनवलप में क्लोज करके दिए हुए एड्रेस पर आपको पोस्ट कर देना है, दिया हुआ है। Registered post office of district medical health office Guntur, ये District का नाम है, यहाँ पर आपको ये पोस्ट कर देना है। बट आपको एलिजिबिलिटी देख लेनी है, अगर आपकी एलिजिबिलिटी है तो ही आप इस फॉर्म के लिए अप्लाई कीजिएगा, अगर एलिजिबिलिटी नहीं है तो आपको इस फॉर्म के लिए अप्लाई नहीं करना है, आपका फॉर्म कैंसिल कर दिया जाएगा वहाँ से।